नोटबंदी के बाद आमजनता के नाम पर देश्वर में सियासत जारी है नोटबंदी से आमजनता से ज़्यादा विपक्षिदल परिशान है और नोटबंदी को लेकर हल्ला मजाए हुए है कांग्रेस पार्टी भी जनता की परिशानियों के नाम पर सरकार पर जमकल हल्ला बोल रही है आज नोटबंदी को चार सप्ता का समय हो चुका है इसलिए कांग्रेस पार्टी ने देश भर में आज केंदर सरकार को आड़े हाथ हो लिया है शिमला में पूर्व केंद्रिय मंत्री पवन बंसल ने केंदर सरकार पर हमला बोला और नोट बंती से जनता को हो रही परिशानियों का जिक्र किया पवन बंसल ने केंदर सरकार पर अरोप लगाया है कि जब से परधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 500 वह 1000 के नोट पर पबंदी लगाई है उसी दिन से देश की जनता कतारों में लगी हुई है पर बैंक एवं एडियम खाली पड़े है उनका कहना है कि सरकार ने बिना पूर्ब त्यारी के नोट पंदी करने की खोशना कर दी जिस कारण देश की जनता परिशान है केंदर सरकार कह रही है कि इस से ब्रश्टाचार एवं आत्तक बाद का खात्मा होगा और देश की आर्थिक स्तिती सही होगी जबकि यह अभी तक गलत सिथ हुआ है उनका कहना है कि कैशलेस का जो ध्रम केंदर सरकार फैला रही है वै भारत जैसे ग्रामिंट देश में इतना चल्द संभब नहीं है पूरे चार हफते पहले 1,000 का नोट और 500 का नोट बंद किया और उसके एक्सचेंज में लोगों को जो पैसा नहीं मिल रहा जो तंगी में हैं मुशकल में हैं यह सरकार का लोगों के परती एक सबसे घिनवना लोगों के लिए सबसे बुरा ये एक कारियर है एक एक्शन है जिससे लोगों में बिलकुल हफरा तफरी में चादी है ऐसी स्थिती में वो कह रहे हैं कि ये लोगों को थोड़ी बहुत प्रिशानी है तो देश के लिए आप सहली जिए ये देश के हित में नहीं हुआ जितना टोटल लॉस ओफ एकॉनमी जो कॉस्ट टू एकॉनमी हमारा होगा जो हमारी आर्थ विवस्ता पे इसका खर्च पड़ेगा वो भी उससे ज्यादा होगा जितना शायद पैसा वापस फ्लो ना करे जानी कि जो इफेक्टिव डी मॉनिटाइजेशन होगी बाकी पैसा जो बैंकों में जमा है तो वो लोकों को देना पड़ेगा आज के दिन राशन कर रहे हैं लेकिन तीन महीने चार महीने च्छै महीने के बाद देना पड़ेगा लेकिन उतने समय में जो हमारा नुकसान हो जाएगा देश का वो एक परसंट जीडीपी एक कंसर्वटिव एस्टीमेट है कम से कम उतना नुकसान हो जाएगा वो डेड़ लाक क्रोड रपैसे उपर तो नुकसान होगा परधान मंतरी तो उसके बाद 50 दिन के बाद कह रहे थे कि एक महीना का और लगेगा लेकिन अरुन जेतली जी जो वित मंतरी हैं उन्होंने कह दिया तीन महीने और लगेगा लेकिन अभी आठ महीने इनको पूरे जितने नोटों की जरूरत है वो नोट चापने में लगेंगे वो उनको चापने पड़ेंगे